सो गाइस, जैसा कि आपने थंबनेल देखा कि आप Facebook खुद बता रहा है कि limited originality ऑफ कंटेंट को आपके पेज से कैसे रिमूव आप कर सकते हैं। टोटल चार पॉइंट है गाइस, जिसमें मैं आज एक्सप्लेन करूंगा इस वीडियो में। इन चार पॉइंट से आप अपने Facebook पेज पे जो limited originality ऑफ कंटेंट का इशू है उसे रिमूव कर सकते हैं। और जो चीज़ मैं बताऊंगा बाकायदा उसका एक स्क्रीन रिकॉर्ड किया हुआ है मैंने कि ये चीज़ कहाँ पर लिखी हुई है, तो, तो वीडियो के एंड में मैं वो चीज़ भी आपको दिखा दूंगा स्क्रीन रिकॉर्डर, वहाँ पर आप पोस्ट करके उसे पढ़ सकते हैं कंप्लीटली। सो स्टार्ट करते हैं गाइस वीडियो। अब बात करूंगा सबसे अपने पहले पॉइंट की। अगर आपके पेज पे limited originality ऑफ कंटेंट का इशू आता है, पहले तो जिस वीडियो की वजह से आपके पास ऐसा इशू आया है उस वीडियो को डिलीट करना पड़ेगा। उसके बाद आपको कंटिन्यूसली अपना जो पोस्ट है, कंटेंट है, वो अपलोड करते रहना पड़ेगा, वो पब्लिश करते रहना पड़ेगा आपके Facebook पेज पे। पहला तो पॉइंट गाइस यही है कि आपको रुकना नहीं है। बहुत लोग होते हैं कि limited originality ऑफ कंटेंट का इशू आ जाता है तो लोग पोस्ट ही करना बंद कर देते हैं, सोचते हैं कि अगर दोबारा कोई गलती हो गई तो मेरा Facebook पेज बिल्कुल डिलीट हो जाएगा या रिमूव हो जाएगा। तो ऐसा नहीं है, बस जिस चीज़ की वजह से आपके पास पॉलिसी इशू आया है उस चीज़ को दोबारा रिपीट नहीं करना। बाकी अगर आप जेन्युइन कंटेंट बनाते हो, ओरिजिनल कंटेंट बनाते हो तो पोस्ट अपलोड करते रहो। तो ये भी चीज़ गाइस बहुत लोगों के माइंड में रहता है कि एक बार अगर पॉलिसी इशू आ जाता है उनके पेज पे तो वो बहुत ज़्यादा डर जाते हैं कि आप अपलोड ही करना बंद कर देते हैं कंटेंट को, तो इससे जो है पेज की जो रीच है वो डाउन चल जाएगी और धीरे धीरे पेज डेड हो जाएगा। तो ये गलती आपको नहीं करनी है। अब जैसे कि बहुत लोग बोलते हैं कि हम दूसरे के कंटेंट को यूज़ कर सकते हैं या नहीं, इसके लिए Facebook मना नहीं कर रहा है, बट इसमें क्या है कि कंटेंट जब आप क्रिएट करते हैं तो उसमें 90% वैल्यू आपकी ऐड होनी चाहिए और 10% के लिए आप इधर उधर की फोटोज़, इमेजेस, वीडियोज़ या कुछ भी यूज़ कर सकते हैं अगर आपके पास उस चीज़ का अप्रूवल है तो। और काफ़ी लोगों के मन में डाउट रहता है कि क्या हम वॉइस ओवर वाली वीडियो अपलोड कर सकते हैं। हाँ, कर सकते हो, कमेंट्री वाली अपलोड कर सकते हो और इस इस टाइप की जितनी भी चीज़ें हैं वो आप कर सकते हो। आपका पेज मोनेटाइज होगा, जो कि इस पर लिखा हुआ है साफ साफ। मैं आपको लास्ट में जो स्क्रीनशॉट है वो भी शो कर दूंगा। अगर आप सिंपली गाइस किसी क्लिप्स को, जैसे कि कोई बहुत सारे शॉर्ट शॉर्ट क्लिप्स होते हैं, उन्हें ऐड करके या उसमें वाटर मार्क ऐड करके या वीडियो की स्पीड घटा के या बढ़ाकर, अगर आप ऐसी चीज़ें करते हैं एडिटिंग के नाम पर या क्रिएटिव इन्हेंसमेंट के नाम पर, तो इन चीज़ों में प्रॉब्लम आती है, ये चीज़ अप्रूव नहीं होती मोनेटाइजेशन के लिए। इन चीज़ों से limited originality ऑफ कंटेंट का इशू भी आता है। तो इसमें दो चीज़ें क्लियर हुई गाइस। एक है कि कमेंट्री आप कर सकते हैं, वॉइस ओवर वाली वीडियोस आप अपलोड कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। वॉइस ओवर में जैसे कि एनिमेशन वगैरह हम कोई करते हैं तो बाद में वॉइस ओवर से देते हैं तो वो जेन्युइन कंटेंट होता है। ऐसा नहीं है कि वो मोनेटाइज नहीं होगा या उसकी वजह से limited originality ऑफ कंटेंट का इशू आएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है, जो कि साफ साफ लिखा हुआ है Facebook की पॉलिसी में। अब तीसरा पॉइंट इसमें क्या है गाइस, तीसरा पॉइंट ये कह रहा है कि अगर आप कोई कंटेंट अपलोड करते हैं जो आपका नहीं है, यानी आपने अपने नाम से उस चीज़ को अपलोड कर दिया, टाइटल रख दिया है, या उसमें थोड़ी बहुत ना के बराबर आपने एडिटिंग की है, कोई भी आपका क्रिएटिव रोल नहीं है उसमें, बोले तो सिंपल एकदम कॉपी पेस्ट किया है आपने, अगर वैसी भी चीज़ें करते तो वैसी चीज़ें ना करें अगर आपके limited originality ऑफ कंटेंट का इशू आ चुका है तो आपके Facebook पेज पे। तो अगर आप इस टाइप की वीडियोस भी अपलोड कर रहे हैं पॉलिसी इशू आने के बाद, यानी limited originality ऑफ आने के बाद, तो इससे भी आपको प्रॉब्लम आएगी गाइस। तो ये सारे पॉइंट्स ध्यान में रखना गाइस। ये तीन पॉइंट्स मेंशन किए गए हैं limited originality ऑफ कंटेंट का जो सॉल्यूशन है उसमें कि आप limited originality ऑफ कंटेंट को कैसे रिमूव कर सकते हैं अगर आपके पेज पे ये आ गया है तो। तो ये जितने भी पॉइंट्स हैं इन्हें ध्यान में रखना। बात करते हैं इसके लास्ट पॉइंट की गाइस कि अगर आपको लगता है कि आपका Facebook पेज पे जेन्युइन कंटेंट आप अपलोड करते हो, कहीं भी कोई भी कॉपीराइट इमेजेस यूज़ नहीं किया, फोटोज़ यूज़ नहीं किया है, वीडियोज़ यूज़ नहीं किया है, तो आप एक फाइल अपील कर सकते हो Facebook को इस चीज़ के लिए, मेरे पेज पे जो गलती से या गलत तरीके से मेरे पेज पे limited originality ऑफ कंटेंट का इशू आ गया है, इसे प्लीज़ रिमूव करो, मैं ऐसा कोई भी काम नहीं करता हूँ, मेरा जेन्युइन कंटेंट है, जो भी चीज़ है, तो आप इस चीज़ को लेकर गाइस एक अपील फाइल कर सकते हो। सो ये चार पॉइंट थे जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट थे, जो कि मुझे लगा कि बताने चाहिए, आपको डिस्क्राइब करना चाहिए ताकि आप ये गलतियाँ ना करें। अब बात आती है गाइस, जो भी चीज़ मैंने आपको बताया है क्या मैंने सही बताया है, तो यहाँ पे मैंने स्क्रीन रिकॉर्ड किया हुआ है मेटा की पॉलिसीज़ में जो जो चीज़ लिखी हुई है, तो आप उसे पढ़ सकते हैं पोस्ट करके। यहाँ पे मैं शो कर देता हूँ, यहाँ पे देख लीजिए आप, ठीक है, ये स्क्रीन रिकॉर्ड मैंने किया हुआ है, आप पढ़ सकते हैं इसे पोस्ट करके। बाकी इसके अलावा जितनी भी गाइडलाइंस है, जितनी भी पॉलिसीज़ हैं गाइस, सबके ऊपर मैंने वीडियोस बना रखी है, उन सब वीडियोस को देख लीजिए गाइस, ताकि आपको फ्यूचर में ऐसी दिक्कत ना आए। तो वीडियो अच्छी लगी गाइस तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना गाइस। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।